Hello everyone and I welcome you all on Career Glow and Career Glow is always happy to help you in your competitive exams. तो आप जैसे अच्छे से जानते हो कि हमने पिछले क्लास में या पिछला वीडियो आप कह लो उसमें हमने बात की थी कि CTET का एग्जामिनेशन कैसा गया था, जिसके अंदर हम लोग बात कर रहे थे कि इंग्लिश का उसके अंदर पैराग्राफ्स ऐसे आए थे, सीडीबी में ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो एक्चुअली है क्या कि उस टाइम तो मैंने बहुत ऊपर ऊपर से चीज़ें बताई थी कि इन केस अगर आप वीडियो देखते हो तो आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाए अगर आप पहली बार पेपर देने जा रहे हो। लेकिन अगर आपकी तैयारी अच्छी है और अगर आपको उसको और अप टू द मार्क करना है और आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या न्यू चीज़ जो है वो ऐड हो रही है, तो उसके लिए हम ये टॉपिक लेकर आए हैं। टॉपिक तो नहीं है, मतलब इसके अंदर बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं। हो सकता है कि आपने कभी पढ़ा हो। एक्चुअली सारा खेल ना प्रेजेंस ऑफ माइंड का होता है। अगर आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड है तो आप आसानी से क्वेश्चंस को सॉल्व कर लोगे बिना उसके कि आपको ये आता हो या नहीं आता हो। लेकिन क्योंकि आप आगे की भी तैयारी करोगे, लाइक आप डी ट्रिपल एस भी दोगे, के वी एस के एग्जाम्स वगैरह या और भी जितने भी टीचिंग एग्जाम्स होते हैं आप दोगे, तो उसकी उस लिहाज से ये वाला जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अंदर कुछ सब टॉपिक्स है, जैसे Realia है, सीमियोटिक है, ये सारा हम देखने वाले हैं ये सब कुछ, क्योंकि Bhasha sangam, NIPUN भारत, इसके ऊपर ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, तो बहुत हम अच्छा डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर, सो that आपके एग्जाम्स अच्छे जाएं। आई थिंक सेवन्थ ऑफ जो फेब्रवरी है वो आपका लास्ट एग्जामिनेशन है। तो मैं चाहती हूँ कि जिनकी भी तैयारी थोड़ी बहुत ऐसी है कि एटी फाइव एटी टू तक आ जाएंगे हमारे, जबकि आपको नाइन्टी लाने हैं, तो उसके लिए आपको ये देखना ज़रूरी है। इससे होगा क्या, एक तो आपको ज़्यादा अच्छे मार्क्स मिलेंगे और आपको क्वेश्चन समझ आएगा, क्योंकि हम एग्जामिनेशन दे चुके हैं ना, है ना, तो हम एग्जामिनेशन दे चुके हैं, हमें पता है कि अच्छा ऐसा ऐसा क्वेश्चन आ रहा है। तो बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसमें आपको बहुत इन्फॉर्मेटिव ये वीडियो है और बहुत इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं Realia से, ठीक है। मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि अगर एक टीचर है वो टीच करना चाहती हैं किसी टॉपिक को और वो चाहती हैं कि जो है हम न्यू न्यू ऑब्जेक्ट्स या रियल ऑब्जेक्ट्स से पढ़ें, तो उसको हम कहेंगे तो real objects which is healthy, which is okay, real object ही कहा जाएगा। जैसे मैं अगर मुझे बच्चों को बताना है कि राउंड शेप क्या होती है, तो मैं बॉल बॉल लेकर आ सकती हूँ, जो गेंद होती है वो लेकर आ सकती हूँ, वो रियल ऑब्जेक्ट है। लेकिन जब मैं उसे क्लासरूम में ले आऊँगी ना, तो उसे रियल ऑब्जेक्ट नहीं कहा जाएगा, उसे Realia कहा जाएगा। तो ये कुछ टेक्निकलिटी है जो पेडागॉजीज़ के अंदर है, तो आपको वो समझनी पड़ेंगी, ठीक है। तो पढ़ते हैं अब हम अपना topic, what are some examples of realia. तो मैंने आपको समझा दिया, Realia वो रियल ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो आप टीचिंग लर्निंग में इस्तेमाल करते हो, बच्चों को पढ़ाने सिखाने के लिए इस्तेमाल करते हो। तो यहाँ लिखा है realia can incorporate what's already in your classroom. Realia का इस्तेमाल आप उन चीज़ों में कर सकते हो जो आपके क्लासरूम के अंदर है, यानी कि आपके क्लासरूम में डेस्क है, चेयर है, पोस्टर है, ये सब कुछ आपके क्लास के अंदर है। जैसे डेस्क का जो ऊपर का पार्ट होता है आप बता सकते हो कि ये रेक्टेंगुलर है, पोस्टर है अगर वो स्क्वायर में कट है, आपने पोस्टर लगा रखा है, वो रेक्टेंगुलर शेप का भी हो सकता है, स्क्वायर शेप का भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ये Realia है। दैट मीन्स वो चीज़ें जो आप अपने टीचिंग लर्निंग के अंदर यूज़ कर रहे हो, जो रियल ऑब्जेक्ट्स है, उसे Realia कहेंगे, ठीक है। लेकिन ये आपके क्लासरूम के अंदर भी हो सकते हैं लेकिन बाहर से मंगवाए भी हो सकते हैं, और it can be something you have brought from outside of class, जो कि आप क्लास के बाहर से लाए हो। जैसे आपने बच्चों को बोल दिया कि बच्चे एक काम करना, कल स्टफ टॉय लेकर आना, ठीक है, like a collection of colourful brochure, जो ब्रोशर्स होते हैं कलरफुल ब्रोशर्स लेकर आ गए आप, ठीक है, स्टफ टॉय या स्टफ एनिमल्स लेकर आ गए, टिकट्स लेकर आ गए, जैसे कि वो ओमानाज जर्नी, अगर हम फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बात करें तो उसमें Omana's journey from the window and reaching grandmother house वाला है, तो वो ट्रेन से ट्रैवल करते हैं, तो आप ट्रेन ट्रेन का टिकट ला सकते हो, ट्रेन का टाइम टेबल ला सकते हो, बच्चों से कोई चीज़ मंगा सकते हो, सोविनियर्स ला सकते हो यू गॉट वाइल ट्रैवलिंग। अब ये सब क्या होते हैं हम पढ़ते हैं, सिंपल है, टीचिंग लर्निंग में बच्चों को पढ़ाते समय जब आप रियल ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल करते हो, उसे रियल ऑब्जेक्ट्स कहेंगे तो सही, लेकिन उसे Realia कहेंगे। उसका मतलब वैसे तो रियल ऑब्जेक्ट भी सही है, मतलब है, अगर आपका ऑप्शन में Realia नहीं है तो आप रियल ऑब्जेक्ट्स पे ही टिक लगाओगे, यानी कि वास्तविक चीज़ों पे ही टिक लगाओगे, लेकिन पेडागॉजी की लैंग्वेज में उसे Realia कहेंगे, तो वो वाली लैंग्वेज इस्तेमाल करना ज़रूरी है। तो ये स्टफ टॉय हो गया, जैसे आप बच्चों को एनिमल्स के बारे में सिखाने के लिए ले आए, जैसे कि मान लो एलिफेंट के जो कान होते हैं वो बिल्कुल कैसे होते हैं, पंखे के जैसे बहुत बड़े बड़े होते हैं, तो आप उसको दिखाने के लिए ये ले आए। आप फिर एक हिरन भी ले आए, मतलब बच्चों से बोला जो घर में स्टफ टॉय होंगे एनिमल्स वो लेकर आ जाना, आप बर्ड्स ले आए, तो आपने इन Realia से सिखा दिया, इन रियल ऑब्जेक्ट से सिखा दिया। ये ब्रोशर्स हैं, कलरफुल ब्रोशर्स भी हो सकते हैं बच्चों को कलर्स एंड पैटर्न सिखाने के लिए। फिर ये वाला जो फोटो है ये है बेसिकली सोविनियर्स, यानी कि जहाँ हम घूमने जाते हैं, जैसे मनाली वगैरह आप घूमने जाते हो, आपको कोई बहुत अच्छा सा पत्थर दिखा, शेल दिखा, या जिसके मतलब पानी के आसपास दिखा, आप घर पे ले आए, मतलब घर पे ले आए यानी कि एक यादगार चीज़ ले आए। तो ये जैसे कि बुर्ज खलीफा है, ऑब्वियसली बुर्ज खलीफा तो अपने घर में नहीं ला सकते, लेकिन उसका कुछ पोर्ट्रेट टाइप ला सकते हो, ठीक है। ये बार्सिलोना वगैरह, मतलब ये इंडिया इंडिया के अंदर भी ऐसा हो सकता है कि आप कश्मीर से कुछ लेकर आ गए हैं ना, जैसे वुडन चीज़ें वहाँ पे ज़्यादा मिलती हैं, तो वो सब आप ले आए। तो कहने का मतलब है Realia वो रियल ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो आप टीचिंग लर्निंग में इस्तेमाल करोगे, और मेरे ख्याल से मैंने इसको बहुत अच्छे से समझा दिया है। अगर ऑप्शन में रियल ऑब्जेक्ट है तो वहाँ टिक करना, पर अगर ऑप्शन में Realia है तो वो टिक हो जाएगा, क्योंकि वो पेडागॉजी के हिसाब से इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है। अब आगे बढ़ते हैं, ये वाला तो हमारा कंप्लीट हो गया है, ये हमने पढ़ लिया टॉपिक। इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है और आया भी है, मेरे एग्जाम में तो आया है, हो सकता है आपके एग्जाम में भी आ जाए। अब आता है सीमियोटिक। ये बिल्कुल ऑब्जेक्ट परमानेंस जैसा है, ठीक है। मतलब ऑब्जेक्ट परमानेंस का मतलब क्या होता है कि जैसे हमने देखा ना कि बच्चा जो है, अगर आप उसे एक चीज़ दिखाओ, पेंसिल दिखाओ या कोई चीज़ है जिससे वो खेल रहा है, आप उसको छुपा के रख दो, तो ऐसा नहीं कि वो चीज़ गुम हो जाएगी या वो चीज़ है ही नहीं, अब एग्जिस्ट ही नहीं करती, ऐसा नहीं है। बच्चे को कुछ टाइम के बाद पता चलने लग जाता है कि वो चीज़ जो मेरे पास थी अभी मुझे वो दोबारा चाहिए क्योंकि उसका एग्जिस्टेंस है। तो ये कुछ कुछ वैसा ही है, कुछ कुछ वैसा है। क्या होता है कि जैसे मान लो मेरे साथ कोई खेलने के लिए नहीं है, मतलब मैं बहुत छोटी बच्ची हूँ, मान लो मेरे साथ कोई खेलने के लिए नहीं है, मैं एक अकेली यहाँ पर बैठी हुई हूँ, खेल रही हूँ, तो यहाँ पर ना एक स्टफ टॉय रखा है, जैसे मान लो यहाँ पर वही हाथी जो है उसके बड़े बड़े कान है, वो वाला स्टफ टॉय है। मान लो मेरी स्कूल में एक फ्रेंड है, अब मैं कहूँ कि ये वाला जो सिंबल है, मतलब ये सिंबल ही है, ये मेरी फ्रेंड है। कहने का मतलब है कि बच्चा जो है किसी भी चीज़ को कुछ भी बना देता है। जैसे कि मान लो कि एक आउल है, मतलब जैसे आउल का कटआउट है, आपने उसको बोल दिया कि ये मेरा फ्रेंड है, ये मेरे साथ खेलता है। या फिर मान लो कोई एक तकिया ही क्यों ना है, मतलब एक पिलो है, मान लो एक पिलो है, आपने उसको मान लिया कि ये मेरा फ्रेंड है और मैं इसके साथ खेल रहा हूँ। तो इसे सीमियोटिक कहते हैं कि हम लोग सिम्बल्स बना लेते हैं, ठीक है, कि ये सिंबल जो है ये मेरी मम्मी है, ये सिंबल जो है वो मेरा भाई है, ये सिंबल जो है वो मेरा फ्रेंड है और मैं इन सब सिंबल्स के साथ खेल रही हूँ। हालांकि वो लोग सच में प्रेजेंट नहीं है, उसका भाई या मेरा भाई मेरे साथ सच में नहीं खेल रहा है, मेरी मम्मी मेरे साथ सच में नहीं खेल रही है, मेरी फ्रेंड मेरे साथ सच में नहीं खेल रही है, लेकिन क्योंकि वो सिंबल को मैंने मान लिया है कि मेरी फ्रेंड है तो मैं उसके साथ खेल रही हूँ। ये इस तरह का कुछ फंक्शन होता है, इसे सीमियोटिक फंक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? Semiotic function. पढ़ते हैं इसको। देखो इंग्लिश में भले ही लिखा हुआ है लेकिन मैं हिंदी में समझा रही हूँ, तो आप, और एग्ज़ाम वैसे भी हिंदी इंग्लिश दोनों में आ रहा है, ऐसा नहीं कि आपको बार बार जो वो है क्या नाम है एक वो चेंज करने की ज़रूरत है, आपको लैंग्वेज चेंज करने की भी ज़रूरत नहीं है। बाईलिंगुअल चल रहा है, मतलब ऊपर इंग्लिश का क्वेश्चन लिखा हुआ है, नीचे हिंदी का क्वेश्चन और आंसर्स लिखे हुए हैं, मतलब ऑप्शंस लिखे हुए हैं। सीमियोटिक पढ़ते हैं अकॉर्डिंग टू पियाजे। पियाजे से दो दो तीन तीन क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। So according to पियाजे the semiotic function is a representational ability, मतलब हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं किसी एक सिंबल को, हमने मान लिया है कि ये वो है। That emerges, जो एमर्ज होता है when the child is about eighteen months old, जब बच्चा 18 महीने का होता है। 18 महीने यानी कि एक साल निकल चुका है, एक साल ऑब्वियसली निकल चुका है और अब कुछ महीने बचे हुए हैं, ठीक है, छः महीने बचे हुए हैं, मतलब 1.5 आप ईयर्स मान लो, 18 महीने का बच्चा है। It is a unified capacity, एक यूनिफाइड कैपेसिटी है that enables the child to represent an object और an event that is not present. यानी कि मेरी फ्रेंड मेरे घर पे अभी प्रेजेंट नहीं है, लेकिन मैंने एक सिंबल को मान के आ, मतलब मान लो कोई तकिया है, कोई चादर है, मैंने उसको मान लिया कि मेरी फ्रेंड है और मैं इसके साथ खेल रही हूँ, ठीक है। मतलब छोटे बच्चा ऐसे ही करता है ना, उसके आसपास कोई नहीं होता है तो वो किसी भी चीज़ को कुछ भी मान लेता है। तो ये बच्चों की एक वो है, मतलब रिप्रेजेंटेशनल स्किल समझ लो, by means of another object that is present, मतलब कोई दूसरा सब्जेक्ट आपके सामने प्रेजेंट है, सब्जेक्ट यानी कि कोई दूसरा ऑब्जेक्ट आपके पास प्रेजेंट है, आपने उसको मान लिया है कि ये वो है जो बच्चा समझ रहा है, जैसे कि उसका फ्रेंड हो सकता है, उसकी मम्मी हो सकती है। मान लो घर पे कोई नहीं है, मैं ऐसे बच्चे को छोड़ना तो नहीं चाहिए, बट मान लो कि घर पे कोई नहीं है, थोड़ी देर के लिए उसको ताला लगाकर बाहर गए हैं हम, ठीक है। तो बच्चा को खेलना है, बच्चे को खेलना है, तो बच्चे का बैग सामने पड़ा था, तो बच्चे ने बोला कि ये जो बैग है वो मेरा, मेरी फ्रेंड है या मेरा फ्रेंड है, अब मैं इसके साथ खेलूँगा, ठीक है। मतलब वो लोग कुछ भी जो भी अपना कार चला रहे हैं, कुछ भी खेल रहे हैं, वो खेल रहे हैं, टीवी देख रहे हैं कि मैं अपने फ्रेंड के साथ टीवी देख रहा हूँ, जबकि वो बैग उसका फ्रेंड है भी नहीं। तो कहने का मतलब है कि बच्चे कुछ सिंबल को मान लेते हैं कि ये वो है जो मैं सोच रहा हूँ। तो वही है कि एक यूनिफाइड कैपेसिटी है दैट इनेबल्स, जो बच्चे को इनेबल करती है, चाइल्ड को, टू रिप्रेजेंट एन ऑब्जेक्ट, कि एक ऑब्जेक्ट को आपने रिप्रेजेंट कर दिया या एक इवेंट को जो कि हो नहीं रहा है, जो कि प्रेजेंट नहीं है, लेकिन आपने मान लिया है। तो ये सीमियोटिक फंक्शंस है। अगर आपको इसमें से कुछ भी ऐसा लगता है कि Realia एंड सीमियोटिक आपको समझ नहीं आए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी। हालांकि ये दोनों चीज़ें हमने पढ़ ली हैं, Realia भी हमने पढ़ लिया, सीमियोटिक भी हमने पढ़ लिया।
तो यहाँ पर हाँ, अब ये NIPUN भारत के ऊपर भी क्वेश्चन आया था और Bhasha sangam के ऊपर इसको हम पढ़ेंगे, पर पहले आप यहीं से समझ लो। NIPUN भारत को तो हम बाद में पढ़ेंगे, पहले Bhasha sangam पढ़ो। Bhasha sangam क्या है? बेसिकली Bhasha sangam एक ऐसा एप्लीकेशन है जो बच्चों को लैंग्वेज सिखाता है। एक्चुअली ये ना मल्टी क्लास, मल्टीलिंगुअल क्लासरूम के अंदर यूज़ होता है कि ताकि बच्चा जो है अपनी भाषा में या बहुत सारी भाषा का उसको ज्ञान मिले। तो ये वो एप्लीकेशन है। अब ये लेकर कौन आया वो भी देख लो। सो Bhasha sangam इनिशिएटिव अंडर एक भारत श्रेष्ठ भारत। तो ये वाला भी ना ऑप्शन में लिखा हुआ था, एक्चुअली ये भी ऑप्शन में लिखा हुआ था एक भारत श्रेष्ठ भारत, कि भारत जो है वो एक है और यही एक भारत जो है वो सर्वश्रेष्ठ है। सर्वश्रेष्ठ इसलिए है क्योंकि यहाँ पे इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी, यहाँ पे बहुत ज़्यादा विभिन्नताएं हैं। तो ये सेलिब्रेट करता है the unique features of our country. हमारे कंट्री के कितने यूनिक फीचर्स हैं, कितना डिफरेंट डिफरेंट खाना है, कितने डिफरेंट डिफरेंट क्लोथिंग, क्लोथिंग है, कितने different different art, art and craft की चीज़ें हैं। तो हम अपने कंट्री की जो यूनिकनेस है उसको हम एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंदर वो करते हैं, मतलब उसको हम, अ, अ, प्रमोट करते हैं एक तरीके से थ्रू प्रमोटिंग 22 स्केड्यूल्ड लैंग्वेजेस। देखो यहाँ पे 22 भाषाओं की बात हो रही है। मैंने पिछली क्लास में या पिछले जो वीडियो था उसमें बताया था कि 22 लैंग्वेजेस हैं, जिसमें से आप ना एक बार नज़र उन 22 लैंग्वेजेस पे डाल लो, क्योंकि उसमें बोडो मैंने बताया था ना कि बोडो वो लैंग्वेज है जो 22 भाषाओं के अंदर है। क्योंकि मैं बाकी सब्जेक्ट्स की भी तैयारी कर रही हूँ, बाकी भी, अ, क्या बोलते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रही हूँ, तो मुझे 8 स्केड्यूल की पूरी लैंग्वेजेस पता थी। लेकिन क्योंकि आप CTET में हो सकता है आपने कभी ये ना पढ़ा हो, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी 22 लैंग्वेजेस हैं। तो इसमें कश्मीरी भी है, असमीज़ भी है और भी बहुत सारी लैंग्वेज है, और बोडो, डोगरी, बो, बोडो वगैरह ये सब भी है, ठीक है। तो ये है, तो 22 लैंग्वेजेस है and also Indian sign language, यानी कि एक भारत श्रेष्ठ भारत या Bhasha sangam प्रमोट करता है भारत की जो भी इंडियन साइन लैंग्वेज है, 22 लैंग्वेजेस है अमंग लर्नर्स इन स्कूल, ताकि बच्चा मल्टीलिंगुअलिज्म सीखे, मतलब बहुभाषिक हो जाए, है ना, भाषा को सीखे। तो ये एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंदर Bhasha sangam एक छोटा सा एक इनिशिएटिव है, एक मतलब उसके अंडर आता है, ये उस स्कीम के अंडर आता है। अब पढ़ लेते हैं थोड़ा, और ये क्विज़ भी होता है, मतलब ये एक एप्लीकेशन है। अब इस क्विज़ का ऑब्जेक्टिव क्या है तो देख लेते हैं। To create an awareness among learners, teachers and parents about the linguistic diversity, ताकि हम लोग को पता चले कि हमारे भारत के अंदर बहुत सारी भाषाएं बोली जाती है, लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी है, भाषिक तौर पे हम लोग विविध हैं बहुत ज़्यादा। Multilingual characteristics of Indian through learning, language learning, यानी कि आप लैंग्वेज लर्न कर सकते हो मल्टीलिंगुअल तरीके से, यानी कि बहुत सारी भाषा सीख सकते हो। और आपको सेलिब्रेट करना चाहिए एज अ इंडियन, आपको एज एन इंडियन आपको सेलिब्रेट करना चाहिए कि हमारे पास कितनी ज़्यादा भाषाएं हैं, कितनी भाषिक तौर पे हम लोग विविध हैं, तो ये करना चाहिए। To celebrate India's lingual and cultural diversity through languages in school, कि कितने कितने अलग कल्चर्स होते हैं, लैंग्वेजेस होती हैं, और ताकि हम 22 भाषाओं, अ, के बारे में हम कुछ जान सकें through the 100 sentence in the languages. Actually है क्या ना, ये क्विज़ है, इसमें आपको एक भाषा सिखाई जाती है और शायद आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है कि आपको ये भाषा आ गई, लेकिन आपको उसका टेस्ट देना पड़ेगा, और ये सब कुछ ऑनलाइन है। तो ये भी एक तरीका है बच्चों को डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस से अवगत कराने का, जो कि हमारे स्केड्यूल्ड उस, उसमें है, 22 भाषाओं में है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि आपको अपने यहाँ की अपने, अपने देश की भाषा पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये Bhasha sangam था, इसके ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है और नि-, NIPUN भारत के ऊपर भी क्वेश्चन आया जिसका एक वो है, अ, जिसकी स्टैंडर्ड फॉर्म है, वो भी हम देख लेंगे। तो देखो Bhasha sangam, इसमें पूछा हुआ था कि अगर हमें बच्चों का भाषा को अच्छा करना है तो हमें क्या करना चाहिए, हमें, अ, किस एप्लीकेशन के थ्रू उनको पढ़ाना चाहिए, कुछ ऐसा था, या फिर हमें उन्हें कहाँ ले जाना चाहिए। तो भाषा सम्मेलन में ले जाना चाहिए, नहीं, Bhasha sangam, Bhasha sangam के बारे में उन्हें बताना चाहिए, जिसमें ऐसे बोलते हैं ना इतनी सारी भाषाओं का संगम है भारत के अंदर, तो इसलिए Bhasha sangam नाम दिया हुआ है, ठीक है। पढ़ते हैं इसको। मार्क्स यानी कि Bhasha sangam marks the unique symphony of languages of our country, कि हमारी कंट्री में कितनी सारी भाषाएं हैं, मतलब बोलियां भी बहुत सारी हैं और भाषाएं भी। भाषाएं तो जो एक्चुअल लैंग्वेजेस हैं वो स्केड्यूल्ड, जो 8 स्केड्यूल में वो तो 22 हैं ही। And in an expression of shared dreams, कि हम लोग का एक सपना है, एक शेयर्ड हम लोग का एक जैसा सपना है, हम लोग की एक जैसी आकांक्षाएं, होप है, एस्पिरेशन है फॉर वन इंडिया, कि भारत एक हो जाए। Under Bhasha Sangam initiative it was plan to provide multilingual exposure to students, कि भारत के बारे में, भारत की भाषाओं के बारे में बच्चों को एक्सपोजर हो, ये ज़रूरी है, और वो भी जो कि 8 स्केड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में दे रखे हैं। तो ये था आपका Bhasha sangam के बारे में, ठीक है। तो Bhasha sangam के बारे में हम यहाँ पे भी पढ़ चुके हैं, आप इसको थोड़ा जूम करके पढ़ लेना, या जैसे स्क्रीनशॉट लेके थोड़ा जूम करके देख लेना, यहाँ पे लिखा हुआ है, या फिर ये आपको, अ, जो भी गूगल है उस पर मिल जाएगा। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। Realia एक और बार पढ़ लेना आप, और सीमियोटिक एक और बार पढ़ लेना, पियाजे से रिलेटेड है ये। मैंने क्या बताया था, Realia वो रियल ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो टीचिंग लर्निंग में क्लासरूम के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं, जो बाहर से लाए गए होते हैं, यानी कि जो आप बच्चों से घर से मंगवा लो या बाहर से खरीद के ले आओ। सीमियोटिक के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि जो मतलब एक सिंबल है जिसको बच्चा मान लेता है कुछ, कि एक सिंबल है और ये मेरी, अ, फ्रेंड है, मैं इसके साथ खेल रही हूँ, वो जबकि वहाँ पे प्रेजेंट भी नहीं है, तो ये बच्चा करता है, बच्चे करते हैं। Bhasha sangam के बारे में हमने पढ़ लिया, यहाँ से भी पढ़ लिया, और अब हम पढ़ने वाले हैं NIPUN भारत के बारे में। Ministry of education has launch the NIPUN Bharat programme in 2023, इसलिए क्वेश्चन आया क्योंकि 2023 में आया है, तो इसलिए ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन दे दिया। इज़ अ नेशनल इनिशिएटिव, ये नेशनल इनिशिएटिव है, मतलब पूरे नेशन ने ये इनिशिएट लिया है, इनिशिएटिव लिया है ताकि आपकी रीडिंग में प्रोफिशिएंसी हो सके, अंडरस्टैंडिंग हो सके, न्यूमरेसी। NIPUN भारत यानी कि क्या है ये, national institute, national institute for proficiency understanding in reading and under, with understanding. मतलब रीड आप ऐसा मत करो कि रीड करते चले गए, जैसे मैंने रीड कर दिया Bhasha Sangam marks the unique symphony of languages, आपको समझ में आना चाहिए। मतलब अगर आप कोई चीज़ रीड कर रहे हो तो आपको साथ साथ दिमाग में बैठनी भी चाहिए, वो साथ साथ समझ में आना चाहिए। तो रीडिंग करो विद अंडरस्टैंडिंग, समझ के साथ, और न्यूमरेसी यानी कि बच्चा, अ, मैथ्स में भी जो गुणा भाग वगैरह होता है ये सब भी करते हैं। For ensuring that every child in the country necessarily attains, ताकि बच्चे का फाउंडेशन लिटरेसी कंप्लीट हो जाएगा, that is F L N.
क्या है ये F L N? F N, F L N है फाउंडेशनल, यानी कि बेसिक, जो बच्चे का आधार, आधार है ना वो एकदम पक्का हो जाए, जिसमें बच्चे को लिटरेसी, साक्षरता भी आ जाए, लिखना पढ़ना विद अंडरस्टैंडिंग के साथ, और थोड़ी सी न्यूमरेसी। और इवन, अ, जब मैं ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाती हूँ, जब मैं जोग्राफी पढ़ाती हूँ, तो जोग्राफी में एक चैप्टर था थर्ड, उसके अंदर साक्षरता का पूरा अच्छे से डेफिनेशन लिखा हुआ था कि साक्षर व्यक्ति कौन है, जो सात से या पंद्रह साल का बच्चा होगा, जिसे रीड एंड राइट करना आता होगा, लेकिन विद अरिथमेटिक कैलकुलेशन और विद अंडरस्टैंडिंग, मतलब उसको गणितीय चीज़ें भी आनी चाहिए, प्लस माइनस या वो जो भी होता है, जो भी आप डेली लाइफ में यूज़ करते हो। जैसे कि आप मार्केट में गए और आपको सामान खरीद के लेकर आए, तो आप गलत क्या कम पैसे मत ना ले आओ, ना ज़्यादा पैसे ले आओ, तो आप ठीक पूरे के पूरे जितने भी आपने जितने का हुआ है उतना पैसा लेकर आओ। तो ये क्या है, न्यूमरेसी है। ये थर्ड ग्रेड तक बच्चे को आ जानी चाहिए, यानी कि थर्ड, अ, जब वो थर्ड में हो तब तक बच्चे का ये पूरा हो जाना चाहिए, जैसे फाउंडेशनल लिटरेसी और ये सब आ जाना चाहिए। तो ये NIPUN भारत के अंदर है कि भारत NIPUN बने, चीज़ों में NIPUN बने, ठीक है। तो ये NIPUN भारत के ऊपर था। अब इंग्लिश के पेडागॉजी में ये क्वेश्चन आया हुआ है, प्रोसेस एंड प्रोडक्ट अप्रोच, इसको हम पढ़ने वाले हैं। हो सकता है आपने ये पहले पढ़ा और हो सकता है ये आपने पढ़ा ही ना हो, ना आपको पता हो, ठीक है। तो प्रोसेस को वैसे प्रक्रियात्मक कहेंगे, हिंदी में तो मैंने नहीं देखा, तो प्रोसेस को वैसे प्रक्रिया कहेंगे कि प्रक्रियात्मक लेखन, अ, उपागम क्या है, कुछ ऐसा हो सकता है, ठीक है। आप लोग एक बार देख लेना। और प्रोडक्ट का मतलब होता है उत्पाद, ठीक है, हिंदी में जैसे उत्पाद कहते हैं, तो उत्पादन या उत्पाद, अ, लिखित अप्रोच यानी कि उपागम, ये क्या होता है। तो प्रोसेस का मतलब होता है कि कैसे लिखा जा रहा है। सिंपल आप ये देखो कि प्रोसेस का मतलब होता है कि बच्चे ने कैसे कैसे किया, पहले फर्स्ट स्टेप किया, फिर सेकंड स्टेप पे गया, फिर थर्ड स्टेप पे गया, इसे हम प्रोसेस कहते हैं ना कि कैसे कैसे हो रहा है। जैसे आप मैगी बनाओगे तो सबसे पहले आप गैस जलाओगे, है ना, ऑन करोगे उसको, फिर पानी रखोगे फ्राई पैन में, फिर तरह तरह की जो जो भी चीज़ें आप वो करोगे। So this is the process. Product क्या है? प्रोडक्ट मैगी है जो कि आप किसी प्लेट में या कटोरी में लेकर आए हो, दैट इज़ द प्रोडक्ट. तो आपने प्रोडक्ट पे नहीं, प्रोसेस पे फोकस करना है। प्रोसेस का मतलब है कि बच्चे ने कैसे कैसे इसे लिखा है, क्या क्या सोचा होगा उस दौरान इस पीस को लिखने के लिए, उसको हम प्रोसेस कहते हैं। प्रोडक्ट का मतलब है सिंपली कॉपी पेस्ट करके आपने डाल दिया। तो इसको पढ़ते हैं प्रोसेस प्रोडक्ट अप्रोच, ठीक है। एक्चुअली इसमें ऐसे लगा लेना प्रोसेस राइटिंग अप्रोच, ये इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में पूछी जा सकती है। सो द प्रोसेस, अब हम ये पढ़ने वाले हैं, process approach treats all writing as a creative act, कि हर राइटिंग जो है वो क्रिएटिव है। जैसे अब देखो, एक होता है कि ऐसे लिखना है आपने, आपने एक मन से ऐसे लिखा एग्जामिनेशन में, तो आप मन से ही ऐसे लिखते हो, लेकिन अगर आपको प्रोजेक्ट मिला तो आपने गूगल वगैरह पे चेक कर लिया। So that is not the process approach, ये प्रोसेस अप्रोच नहीं है जो आपने कॉपी पेस्ट किया है, दैट इज़ प्रोडक्ट, ठीक है, वो प्रोडक्ट है। प्रोसेस अप्रोच का मतलब है आप खुद लिख रहे हो।
यह भी क्रिएटिव थिंकिंग है। So the process approach treats all writing as a creative act, कि ये एक रचनात्मक चीज़ होती है जो आप लिख रहे हो, विच रिक्वायर्स टाइम, जिसके अंदर टाइम चाहिए। भाई अगर मुझसे टीचर बोलेगा कि तुम दो महीने की छुट्टियों में जहाँ घूमने गए थे उसके बारे में लिखो, तो मैं सोचूँगी, है ना, मुझे सोचना पड़ेगा। इट रिक्वायर्स टाइम, इसमें टाइम चाहिए होगा। And positive feedback to be done well, teacher हमें फिर पॉजिटिव फीडबैक देगा। In the process writing the teacher moves away from being someone who set student, uh, students a writing topic. मतलब इसमें क्या होता है ना कि टीचर एक ऐसा काम नहीं करता कि ये टॉपिक है, मतलब बच्चे को खुद से लिखने दो। तो यहाँ पे टीचर मूव्स अवे, यानी कि वो इस कन्वेक्शनल मेथड से, जो परंपरागत मेथड है, उससे पीछे हट जाती हैं कि हम बताएँगे टॉपिक और बच्चा लिखेगा, बच्चा बल्कि बच्चे को करने दो, खुद ही लिखने दो। The teacher moves away from being someone who sets students a writing topic and receives the finished product for correction without any intervention in the proce-, uh, writing process itself. तो मतलब इसमें टीचर जो है वो आपकी हेल्प भी करेगा, एज अ फैसिलिटेटर काम करेगा, आपको सोचने का मौका देगा, और बजाय इसके कि ये लिख कर ले आना, छाप के ले आना, इससे बेटर है कि बच्चे को खुद लिखने का एनवायरनमेंट दो, है ना। तो आपको बच्चे को कंड्यूसिव एनवायरनमेंट देना चाहिए ताकि वो खुद ही उस क्रिएटिव पीस को लिख सके अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके, समझ रहे हो। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर आता है whereas the product approach, I mean whereas the product approach focuses on writing task, यानी कि ये बस राइटिंग टास्क में हेल्प करते हैं। ऊपर वाले में बस ये था कि आप कुछ क्रिएटिव लिखने की कोशिश कर रहे हो जिसमें आप सोचते हो, सारी चीज़ें करते हो, लेकिन प्रोडक्ट अप्रोच फोकस करती है बस राइटिंग में, writing task in which the learner imitates, जिसमें एक लर्नर बस इमिटेट करता है। इमिटेट का मतलब है बस नकल करता है, कॉपी करता है, ट्रांसफॉर्म करता है टीचर सप्लाइड मॉडल, जो टीचर ने दिया है उसी को ही कॉपी कर लेता है या ट्रांसफॉर्म कर लेता है। द प्रोसेस अप्रोच मतलब ये इसमें बस ये है कि आप इमिटेशन कर रहे हो, कॉपी कर रहे हो, आप कुछ अपना नया नहीं बना रहे हो। वेयर एज जो प्रोसेस अप्रोच है जो हमने ऊपर पढ़ा अभी, process approach focuses on the steps involved in creating a piece of work, जिसमें आप खुद से दिमाग लगाकर अपना इंटेलेक्ट का इस्तेमाल करके कुछ नया बनाने की कोशिश कर रहे हो। So that is product approach, that is process approach, जिसमें आप कुछ नया बना रहे हो, ठीक है। The primary goal of product writing is an error free coherent text, यानी कि जो प्रोडक्ट अप्रोच होता है जिसमें बस आप कॉपी पेस्ट कर रहे हो, उसमें बस कोई गलती नहीं होनी चाहिए। जैसे ट्वेल्थ क्लास में हमको कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह मिलते थे तो टीचर कहता था कि सही सही लिख कर लेकर आओ, बेशक से छाप दो, कोई दिक्कत नहीं है, पर यहाँ पे छापना नहीं है। प्रोसेस अप्रोच में आप खुद अपने दिमाग से बना रहे हो, ठीक है। इसके अंदर प्लेजरिज्म या प्लेगरिज्म जो हम पढ़ते हैं नेट के पेपर में वो भी आ सकता है। बाकी प्लेजरिज्म का मतलब ये होता है कि जिसमें आप कॉपी पेस्ट कर रहे हो तो ये गलत है, आप किसी कंटेंट चुरा रहे हो, जबकि प्रोसेस में आप खुद नया कुछ क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हो। बस यही डिफरेंस है दोनों में, प्रोसेस एंड प्रोडक्ट अप्रोच। अब नेक्स्ट चलते हैं, दैट इज, एक तो बहुत सारे क्वेश्चन में आपको ऐसा लगेगा बहुत सारे क्वेश्चंस में आपको ऐसा लगेगा कि उसमें प्रेजेंस ऑफ माइंड की ज़रूरत है, ठीक है। आई एम सो सॉरी, वो मेरी डॉग है तो वो कुछ उसको दिखता है तो वो भौंकती है, तो आपको थोड़ा सा वो करना पड़ेगा, क्या बोलते हैं, कोऑपरेट करना पड़ेगा। तो रिक्वायर्ड प्रेजेंस ऑफ माइंड, बहुत सारे क्वेश्चन में ना प्रेजेंस ऑफ माइंड की ज़रूरत होती है, यानी कि अगर आपको नहीं भी आता फिर भी आप कुछ चीज़ों को देख करके अंडरस्टैंड कर सकते हो, आपको पता चल जाएगा कि अच्छा हाँ यही इसका एक मात्र वो है। जैसे सबमर्शन में ना मैंने यही किया था, थोड़ा सा दिमाग का इस्तेमाल किया था क्योंकि बाकी कुछ भी मैच नहीं हो रहा था। देखो हुआ कैसे कि सबमर्जन का मतलब होता है जब आप आत्मसमर्पण कर दो, या फिर जिसे हम कहते हैं कि मैंने सबमिट कर दिया है, सबमिट इन द सेंस कि हमने बोलते हैं ना कि आप सब्जुगेट हो जाओ, किसी के नीचे झुक जाओ, किसी के सामने झुक जाओ, तो उसे हम कहते हैं सबमर्जन, कि सब सबमिट कर दिया, आत्मसमर्पण कर दिया टाइप्स। तो वैसा ही उसी को सोच करके मैंने टिक किया था। तो प्रेजेंस ऑफ माइंड की ज़रूरत की ज़रूरत है यहाँ पे। यहाँ पे सबमर्जन का मतलब ये होता है, सबमर्जन इज़ बेसिकली एजुकेशन, एक एजुकेशन होती है। इसमें क्वेश्चन ये पूछा गया था कि एक लड़का है या एक लड़की है, जो भी बच्चा है, उसको आपने एक ऐसे स्कूल में डाल दिया जहाँ पे उसकी रीजनल लैंग्वेज में कोई इंस्ट्रक्शन नहीं देता। इंस्ट्रक्शन मतलब उसकी रीजनल लैंग्वेज में नहीं पढ़ाया जाता, पढ़ाया जाता है केवल और केवल कौन सी लैंग्वेज में, जो स्टेट की लैंग्वेज है, यानी कि जो स्टेट की एक्चुअल लैंग्वेज है उसमें पढ़ाया जाता है, बजाय बच्चे की लैंग्वेज का इस्तेमाल। बच्चे की लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं होता, स्टेट का एक अलग सा लैंग्वेज है उसका इस्तेमाल हो रहा है। तो ऐसे में बच्चे की आप लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो उसको पढ़ाने में, तो ये सबमर्जन है। तो लैंग्वेज माइनॉरिटी स्टूडेंट, जो माइनॉरिटी है, जो संख्या में कम है लैंग्वेज, वो मतलब लैंग्वेज बहुत कम लोग बोलते हैं, ऐसे स्टूडेंट्स को अगर आप ऐसे नॉर्मल ऑर्डिनरी क्लासरूम में बिठा दोगे जहाँ पे केवल इंग्लिश बोली जाती है, उसकी रीजनल लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं किया जाता, कोई स्पेशल प्रोग्राम नहीं किया जाता बच्चे के लिए, या कुछ ऐसा बच्चे के लिए कुछ स्पेशल नहीं किया जाता ताकि उसको भी इंक्लूसिव फील हो, तो to help them overcome the language problem. अब बच्चा दूसरे लैंग्वेज बैकग्राउंड से आ रहा है, आप दूसरे में इंस्ट्रक्शंस दे रहे हो, बच्चे को नहीं समझ आ पाएगा, तो आपको कुछ स्पेशल करना चाहिए था उस बच्चे के लिए ताकि उसको भी कक्षा में इंक्लूड कर सको, पर आपने नहीं किया। तो इसको हम कहते हैं सबमर्जन। तो submersion is aptly described as sink or swim, कि आप उसमें सिंक हो गए, झुक गए। The minority home language, language one is not used at all in the classroom, यानी कि जब उस बच्चे की जो लैंग्वेज है आपने उसको क्लासरूम में यूज़ नहीं किया, सो दैट इज़ सबमर्जन, कि सबमर्ज हो गया है। मेरे को एक वर्ड याद नहीं आ रहा जिसे हम आत्मसमर्पण कहते हैं, क्या बोलते हैं उसको, सबमिट करना या फिर, अ, आत्मसमर्पण को कुछ बोला जाता है, वो मुझे सबमिशन या कुछ इस तरह का ही वर्ड है वो, तो उसी से समझना पड़ेगा। यानी कि आपकी लैंग्वेज इंपॉर्टेंट नहीं रही जिसमें आप बातचीत करते थे, बल्कि कोई और लैंग्वेज में आपको पढ़ाया जा रहा है जो कि आपको समझ में भी नहीं आएगी, तो आपने बच्चे की हेल्प नहीं करी, और जब हेल्प नहीं करी, उसकी जो लैंग्वेज है आपने उसको इस्तेमाल नहीं किया, आपने वही लैंग्वेज चलने दी जो क्लास में चल रही है, बच्चे को चाहे समझ आए या ना आए, इसे सबमर्जन लैंग्वेज या सबमर्जन एजुकेशन कहते हैं, जिसमें आपने बच्चे की लैंग्वेज पे कोई फोकस नहीं किया, ना ही उसे इंक्लूड करने की कोशिश करी, ना उसके लिए कुछ स्पेशल आपने किया। तो ये है। एक और क्वेश्चन आया हुआ था डिकोडिंग के ऊपर, ये कम्युनिकेशन में बेसिकली यूज़ होता है। The decoding of a message, जब हम बात करते हैं तो हम मैसेज जब लिख करके भेजते हैं तो दैट इज़ एनकोडिंग, यानी कि मैंने कुछ मैसेज लिख के भेजा, दिस इज़ एनकोडिंग, कि मैंने एनकोड किया, मैंने खुद लिखा, लेकिन जब मैं दूसरे वाले को भेज रही हूँ वो इस मैसेज को समझ रहा है, दैट इज़ डिकोडिंग। तो decoding of a message is how an audience member is able to understand, कि मतलब डिकोड का मतलब होता है आप इस, इस, अ, सेंटेंस को क्या समझोगे, है ना। Member is able to understand, आप कैसे अंडरस्टैंड करोगे, इंटरप्रेट करोगे मैसेज को, क्योंकि मैसेज इंटरप्रेट करना भी एक बहुत आर्ट है। अब किसी ने लिख के कुछ और दिया था, आपने समझ कुछ और लिया, ये भी नहीं होना चाहिए। तो जो लिखा है वही आप समझो, इसके लिए भी आपको डिकोडिंग बहुत अच्छे से करनी पड़ती है। डिकोड का सिंपल मतलब है कि मैंने कहा कि मेरे लिए कॉफ़ी ले आना, ठीक है, मैंने आपसे बोला आता टाइम मेरे लिए कॉफ़ी ले आना। अब डिपेंड करता है कि आप इसे इंटरप्रेट कैसे करोगे। आप ये भी हो सकता हो कितनी रूड है वो, बस कह रही थी कि तुम आ जाना और कॉफ़ी लेकर आ जाना, या फिर ये भी हो सकता है कि कोई इसे रिक्वेस्ट तरीके से समझे। तो डिपेंड्स अपॉन कि how you interpret the message. So this is what, या this is how decoding works, ठीक है। ऐसे ही डिकोडिंग काम करती है कि आप कैसा इंटरप्रेट करते हो मैसेज को। It is a process of interpretation and translation of coded language, मतलब coded information, that is encoding. आप कैसे उसे समझने योग्य फॉर्म में, कॉम्प्रिहेंसिबल फॉर्म में लेकर आते हो, that is decoding. The audience is trying to reconstruct the idea by giving meanings to symbols, यानी कि कुछ सिम्बल्स होते हैं जैसे सी यू पी कप, ये एक सिंबल है, C U P cup alphabets use हुआ है और इसमें लिखा है सी यू पी कप, इसका कुछ मीनिंग है। इसका क्या मीनिंग है? इसका मीनिंग है कप से, यानी कि जिसमें हम चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, उससे मीनिंग है। तो हम कुछ पर्टिकुलर चीज़ों को ना, कुछ सिंबल्स को कुछ मीनिंग दे देते हैं by interpreting message as a whole. तो आपको क्या करना है, उन्हीं सिंबल्स को, ऐसा क्वेश्चन आया था कि एक बच्चा जो है वो कुछ सिंबल्स को, अ, कुछ सिंबल्स को समझने की कोशिश कर रहा है, तो उसको डिकोडिंग कहेंगे, कि जिसमें आप सिंबल्स को, अ, डिकोड करने की कोशिश करते हो, उसका अर्थ ग्रहण करने की कोशिश करते हो, जो लिखा हुआ है उसको डिकोडिंग ऑफ अ मैसेज कहते हैं। और सबमर्जन हमने पढ़ ही लिया है। फिर आई थिंक ये लास्ट है बिल्कुल जो और मैंने देखा था, एक तो कोलबर्ग के ऊपर, वाइगोत्स्की एंड पियाजे के ऊपर मैंने बता दिया है कि पियाजे के ऊपर तो कंसंट्-, कंसंट्रेशन एंड सेंट्रेशन के ऊपर क्वेश्चन आया था, कंजर्वेशन एंड सेंट्रेशन के ऊपर क्वेश्चन आया था, सॉरी। कोलबर्ग का मॉरल डेवलपमेंट के ऊपर आया था। एक क्वेश्चन था कि एक बच्चा है वो अप, मतलब निशा या करके कुछ ऐसा था, वो सबसे लास्ट क्वेश्चन था सीडीपी का, ऐसा कुछ करके था। उसमें कहा था कि ये बच्चा जो है वो, अ, ये इंश्योर करना चाहता है कि वो अपना पूरा होमवर्क करे, उसको अपना पूरा होमवर्क करना है, तो वो किस चीज़ से बचना चाहता है, या फिर वो को-, मोर, अ, ये, अ, कोलबर्ग के मॉरल डेवलपमेंट में कौन से स्टेज पर है। तो वो जो बच्चा है वो मॉरल डेवलपमेंट की दो तीन स्टेजेस होते हैं ना, प्री कन्वेक्शनल जिसमें आप या तो आप पनिशमेंट, अ, ना, मतलब आपको पनिशमेंट ना मिले इसलिए आप वो काम कर रहे हो, या फिर आपको कुछ खुद का इंटरेस्ट है। कन्वेक्शनल स्टेज वो स्टेज होती है जिसमें बच्चा काम कुछ कर रहा है ताकि उसको बस ये मिले कि good girl and good boy, तो इसलिए वो बच्चा काम इसलिए कर रहा है, होमवर्क अपना इसलिए कर रहा है ताकि उसको टीचर के सामने शेम महसूस ना हो। So that is the conventional, uh, uh, stage of moral development. तो ये एक क्वेश्चन पूछा हुआ था। दूसरा एक और क्वेश्चन था एक्स्ट्रापोलेटन, Extrapolation सॉरी।
दो होते हैं चीज़ें, एक इंट्रापोलेशन होता है, एक एक्सट्रापोलेशन होता है। ये इंग्लिश में पूछा गया था। एक्सट्रापोलेशन रीडिंग भी होती है। एक्सट्रापोलेशन रीडिंग का मतलब क्या होता है ना, एक्चुअली क्वेश्चन ये पूछा गया था कि एक बच्चा है, उसने पूरा एक पैराग्राफ पढ़ा, तो बच्चे को ना कुछ कुछ चीज़ें समझ आई ओनली। दो क्वेश्चन थे ऐसे कि बच्चे ने एक पैराग्राफ पढ़ा, उसे पूरा समझ नहीं आया, उसे बस थोड़े से वर्ड वर्ड्स वर्ड्स जो है समझ आया और उसने पूरा अर्थ निकाल लिया कि अच्छा इस पैराग्राफ का यही मतलब होगा, तो इसे हम कहेंगे सीमेंटिक। ठीक है, एक होता है सिंटेक्स। सिंटेक्स का मतलब क्या होता है, एक होता है syntax that means structure same होना चाहिए, मतलब स्ट्रक्चर सही होना चाहिए, आपने जो इंग्लिश में लिखा है उसका स्ट्रक्चर सही होना चाहिए। बल्कि सीमेंटिक्स का मतलब होता है कि अर्थ सही होना चाहिए। तो बच्चे ने सीमेंटिक का इस्तेमाल किया है, ये इंग्लिश में यूज़ होता है, बच्चे ने सीमेंटिक का इस्तेमाल किया है सो that वो अर्थ को समझ ले, मतलब पूरा पैराग्राफ उसने पढ़ा, उसको नहीं समझ आया तो उसने फिर भी इसका अर्थ निकाल लिया ड्यू टू सिमेंटिक्स, क्योंकि उसे कुछ कुछ वर्ड्स का मतलब पता था। सेम एक्सट्रापोलेशन भी होता है। An extrapolation is a kind of educated guess, यानी कि तुक्का लगा दिया अपनी मर्जी से, एजुकेटेड गेस। एजुकेटेड गेस का मतलब है कुछ वर्ड्स लिखे होंगे, आपको पूरा पैराग्राफ समझ नहीं आ रहा, लेकिन आपने वो वर्ड्स पढ़ लिए, आपको उन वर्ड्स का मीनिंग पता था, अब आप समझ गए कि अच्छा हाँ ये पैराग्राफ इस बारे में है। So when you make an extrapolation you take the facts and observation, आप कुछ फैक्ट्स देखते हो, ऑब्जर्व करते हो अबाउट अ प्रेजेंट ऑफ और known situation and use them to make a prediction about what might eventually happen, कि मतलब आगे क्या हो सकता है। जैसे हम कोई स्टोरी पढ़ रहे होते हैं तो हम देखते हैं अच्छा ये ये है तो पक्का आगे ऐसे ही होगा, तो ये होता है एक्सट्रापोलेशन। इसका सिंपल मतलब ये है कि एक एजुकेटेड गेस करना कि अच्छा ये आगे हो सकता है। मतलब इसमें होता है कि आप कुछ, इसमें होता है कि आप अननोन चीज़ से जो आपको नहीं पता है पैराग्राफ किस बारे में है, फिर भी कुछ एक आध नोन चीज़ से आप पता लगा लेते हो कि अच्छा ये पैराग्राफ इसके ऊपर बेस्ड है। और इंटरपोलेशन इसका डिफरेंट, मतलब इसका कुछ दूसरा वर्जन है, इंटरपोलेशन अलग होता है, डिफरेंट होता है। वो ये होता है कि आप नोन चीज़ों से, दो, दो चार नोन चीज़ों से आप कुछ पता लगाने की कोशिश करते हो, इस तरह का है, आपने उतना डिटेल में नहीं जाना। एक्सट्रापोलेशन का सिंपल मतलब ये है जब आप एक एजुकेटेड गेस करते हो कि अच्छा आगे ऐसा हो सकता है, आप प्रिडिक्शन करते हो सिंपली। और एक क्वेश्चन और आ रखा था, वो यही वाला क्वेश्चन था, five plus three plus three plus four वाला, ऐसे ही याद करते हैं इसको। पहला क्या है कि पहले दो साल ज़ीरो टू टू इयर्स बच्चा तो अपनी मम्मी के पास रहेगा, खाएगा पिएगा और ये सारा, लेकिन जैसे वो तीन से तीन साल का होगा, तीन से पाँच साल तक का होगा, ये टाइम पीरियड बहुत ज़रूरी है। और यही है, ये तीन साल में आंगनवाड़ी के स्कूल में होगा, वो कुछ सीखेगा, तो इसमें बच्चे का बहुत ख्याल रखा जाएगा, ये पालन पोषण सब कुछ अच्छे से, पूरा न्यूट्रिशन सब कुछ का देखा जाएगा। और ये कुछ स्कूल्स में होंगे, जैसे छोटे मोटे जो मतलब ये आंगनवाड़ी जो छोटे बच्चों के लिए होते हैं, जो कुछ कुछ सिखाने का काम करते हैं, बच्चे को मतलब आप दो साल के बाद इसी में डाल दो, कम से कम तीन से चार की एज में वो यहाँ पर करेगा, तीन से चार की एज में वो यहाँ पर होगा दो साल, ठीक है, मतलब जो भी तीन साल है उसके बाद वो यहाँ पर होगा, तीन साल के लिए वो तीन से लेकर के पाँच मतलब छः तक वो यहीं पर रहेगा, उसके बाद वो दूसरी कक्षा में चला जाएगा छः से लेकर के जो भी सात और आठ है। तो मतलब ये इस तरह का कुछ क्वेश्चन पूछा हुआ था कि प्रारंभिक शिक्षा बच्चे की कब से शुरू हो जाएगी? तो वो तो जब तीन साल का होगा तभी से शुरू हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर यह है कि वो कौन सी कक्षा तक तब तक पढ़ लेगा। तो जैसे यहाँ पर है ना थ्री प्लस टू है, थ्री प्लस टू का मतलब इज इक्वल्स टू फाइव हो गया। तो ये जो फाइव है ना ये क्या रिप्रेजेंट करता है? तो ये रिप्रेजेंट करता है कि तीन साल बच्चा आंगनवाड़ी में पढ़ेगा और जो दो साल होंगे उसमें फर्स्ट भी कर लेगा और सेकंड भी कर लेगा। तो ये पूछा हुआ था, तो यहाँ पर बताना था school up to one and two. इसका आंसर ये था कि वन, वन एंड टू भी कंप्लीट कर लेगा। तो इस पाँच के अंदर ये नहीं कहना कि एक से लेकर के फिफ्थ तक बच्चा क्लास कंप्लीट कर लेगा, सब बच्चों को ये लग रहा होगा, लेकिन ये एजुकेशन पॉलिसी न्यू है, इसमें आप तीन साल आंगनवाड़ी में होंगे और दो साल आप कहाँ होंगे, जो ये, अ, फर्स्ट एंड सेकंड है वो कंप्लीट कर चुके होंगे। तो ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर क्वेश्चन पूछा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब वैसे तो इतना ही पूछेंगे प्राइमरी लेवल तक, तो, तो ये चीज़ें कुछ थी जो इंपॉर्टेंट थी, मेरे ख्याल से आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा, क्योंकि मैंने भी बहुत अच्छा इंट्रोडक-, इंट्रोडक्शन नहीं, बहुत अच्छा डिस्कशन किया है। इनकेस कोई डाउट होता है तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज़ ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। Extrapolation, कोलबर्ग और ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर पूछा हुआ है, फिर उसके बाद ये Decoding of message किसे कहते हैं, एंड हिंदी में भी समझ जाएंगे। और सबमर्जन, हिंदी का सबमर्जन मुझे पता नहीं है, लेकिन इसका मतलब यही है कि आपकी लैंग्वेज जो है वो सबमर्ज हो चुकी है, यानी कि आपको उसमें नहीं पढ़ाया जाएगा, आपको स्टेट की जो लैंग्वेज है उसमें पढ़ाया जाएगा। दूसरा, दिमाग का इस्तेमाल भरपूर तरीके से करना है, इंग्लिश का क्वेश्चन समझ नहीं आया तो हिंदी में ज़रूर पढ़ना है। अभी फ़िलहाल तक के लिए तो यही किया जा सकता है, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी टॉपिक के साथ। जैसे जैसे मुझे याद आता रहेगा हम वैसे वैसे कर लेंगे। बाकी आप ये NIPUN वगैरह ये जितनी भी योजनाएं ये सारी पढ़ सकते हो। So keep learning and keep discerning and keep watching my videos. Thank you so much.